दोस्तों नमस्कार, स्वागत करते हैं आपका हमारे YouTube channel पर। दोस्तों CSD कैंटीन में शराब के आयात पर रोक लग गई है और इसी के चलते एक बड़ा फैसला लिया गया है। अब आपको ये चर्चित ब्रांड CSD कैंटीन से नहीं मिलेंगे। वीडियो के माध्यम से जानेंगे क्या नए रूल रेगुलेशन यहाँ पर बनाए गए हैं। CSD कैंटीन के लिक्विड को लेकर पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लें ताकि वो भी इनके बारे में जान सके। Government employees pensioner, family pensioner से जुड़ी हर एक ताज़ा खबर सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। चलिए दोस्तों, ज़्यादा वक्त ना गंवाते हुए स्टार्ट करते हैं आज के हमारे वीडियो। देख पा रहे हैं आप यहाँ पर लेटेस्ट अपडेट निकल के आया है। CSD कैंटीन में शराब के आयात पर रोक लगाई गई है। अब आपको नहीं मिलेंगे ये दो चर्चित ब्रांड। बिल्कुल आपने सही सुना दोस्तों, कैंटीन स्टोर्स डिपार्टमेंट यानी सीएसडी ने शराब के दो बेहद चर्चित ब्रांड के आयात पर आखिरकार रोक लगा दी है। सीएसडी ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अपील के बाद ये कदम उठाया है। मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक सेना के अधिकारियों को अब अपने दो पसंदीदा ब्रांड के बिना ही रहना पड़ेगा। प्राप्त जानकारी के अनुसार पेरनोड रिकॉर्ड और डियाजियो के आयात पर रोक लगा दी गई है। बिल्कुल आपने सही सुना दोस्तों। हालांकि सीएसडी ने अभी तक इस पर कोई आधिकारिक बयान जारी नहीं किया है। एक अधिकारी ने कहा कि ये मामला सिर्फ आयातित शराब का नहीं है। विभाग द्वारा कोरोना संक्रमण के दौरान लगे लॉकडाउन में सिर्फ जरूरी सामान की खरीद का ही आदेश जारी किया गया था। वरिष्ठ अधिकारी ने यह भी बताया है कि आयातित शराब पर प्रतिबंध से व्यापार पर कुछ खासा प्रभाव यहां पर नहीं पड़ेगा क्योंकि उसका शेयर काफ़ी कम है। फ्रेंच कंपनी फेरनाड रिकॉर्ड और ब्रिटेन की कंपनी डियाजियो दोनों को मिलाकर लगभग 50% आयातित शराब आर्मी कैंटीन को सप्लाई किया जाता है। अभी सीएसडी पूरे भारत में लगभग 5000 स्टोर चलाती है जो हर साल शराब की एक करोड़ दस लाख केस बेचती है। इसमें से लगभग आधी रम होती है, जबकि एक से एक पॉइंट दो लाख केस करीब इम्पोर्टेड शराब के होते हैं। बता दें कि एक केस में 9 लीटर शराब या फिर साढ़े सात सौ एम एल की बारह बोतल होती हैं। कैंटीन में शराब डिस्काउंट में बेची जाती है। साथ ही नॉर्मल दुकानों के मुकाबले इनका रजिस्ट्रेशन अलग से होता है। एक अधिकारी ने बताया है कि इस शराब को भारत में कहीं और नहीं बेचा जा सकता है। तो दोस्तों, अभी अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अगुवाई में उनकी अपील के बाद ये फैसला लिया गया है कि कैंटीन स्टोर डिपार्टमेंट अब ये दो बेहद चर्चित ब्रांड के आयात पर रोक लगाएगा। ये दो चर्चित ब्रांड हम आपको पहले बता चुके हैं, एक बार फिर बता रहे हैं। इन ब्रांड का नाम है पेरनोड रिकॉर्ड और डियाजियो। जी हाँ दोस्तों, अब आपको इन दो ब्रांड की शराब नहीं मिलेगी। We hope video में दी गई जानकारी आपके लिए वैल्यूएबल होगी। वीडियो अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर कर लें ताकि वो भी इनके बारे में जान सकें। फिर हाजिर होंगे आपके सामने लेटेस्ट अपडेट के साथ। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।